So hello everyone, IndusInd bank में आप देख रहे हैं आज ये शेयर एलसी में लॉक हो चुका है। तो गाइज इसके पीछे की वजह क्या रही है, किस कारण ये एलसी में आज लॉक हुआ है, बताती हूँ इस वीडियो में। आगे क्या इसका सपोर्ट नज़र आ रहा है ये भी बताऊंगी इस वीडियो में। चलिए यहाँ पर पहले देखते हैं क्यों इस शेयर में आज भारी गिरावट हुई है या ये लोअर सर्किट में लॉक है। तो देखेंगे आप इनकी जो रेवेन्यू है इंक्रीजिंग फेज में तो नज़र आ रही है, इनके क्वार्टरली रिजल्ट अनाउंस हुए थे कल। सो यहाँ पर रेवेन्यू जो है इंक्रीजिंग फेज में नज़र आ रही है। क्वार्टरली बेसिस में भी 12,547 करोड़ से 12,686 जनरेट हुई थी और ईयरली बेसिस में भी 11,248 से ये इंक्रीज हुई थी, 12,686 जनरेट हुई थी। बट जो इनका नेट प्रॉफिट रहा यहाँ पर आप देखेंगे ईयरली बेसिस में देखा जाए पहले तो आप देखेंगे यहाँ पर सितंबर 2023 में 2181 करोड़ का इनका प्रॉफिट था, जो कि इस क्वार्टर 1325 करोड़ 25 करोड़ जनरेट हुआ है। मतलब इस टाइम पे इनका प्रॉफिट डिक्रीज हो गया है ईयरली बेसिस में। क्वार्टरली बेसिस में भी 2152 से ये डिक्रीज हो गया है, 1325 करोड़ जनरेट हुआ है। तो ऐसे में इनका जो प्रॉफिट है वो काफ़ी डिक्रीज हो गया है। कहाँ मतलब 2100 करोड़ था, अब 1300 करोड़ जनरेट हुआ है क्वार्टरली बेसिस में भी एंड ईयरली बेसिस में भी। तो तब जाकर यहाँ पर गिरावट हुई है। एंड दूसरी चीज़ यहाँ पर जो इनका नेट एनपीए है, मतलब बैड लोन्स कह सकते हैं हम नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स को, तो ये भी बढ़ गया है। बैड लोन्स बढ़ना मतलब एक पॉजिटिव इंडिकेशन नहीं है, बैड लोन्स कम होना एक अच्छी बात होती है। बट यहाँ पर जो इनका नेट एनपीए है ये 0.57% से 0.64% हो गया है। यहाँ पर मतलब इंक्रीज हो गया है, 0.7% कह सकते हैं यहाँ पर इंक्रीज हुआ है। क्वार्टरली बेसिस में भी ये 0.60% से 0.64% इंक्रीज हो गया है नेट एनपीए। तो यहाँ पर मतलब प्रॉफिट भी अच्छा जनरेट नहीं हुआ है और नेट एनपीए बैड लोन्स बढ़ रहा है, जिसके कारण इस शेयर में आज ये एलसी में लॉक है। वैसे गिरावट इस शेयर में काफ़ी टाइम से चल रही है, देखेंगे आप पास्ट सिक्स मंथ में भी यहाँ पे नेगेटिव रिटर्न्स हैं एंड ईयर टू डेट में भी 28% ऑलमोस्ट इसके नेगेटिव रिटर्न्स ही रहे हैं। वन ईयर में भी नेगेटिव रिटर्न्स दिए हैं इसने एंड फाइव ईयर में भी कुछ खास रिटर्न्स नहीं है, नेगेटिव रिटर्न्स हैं। ऑल टाइम में 5112% रिटर्न्स रहे हैं। सो ऑल टाइम में भी ठीक ठाक ही रिटर्न्स है, ज़्यादा खास तो नहीं है। चलिए बात करते हैं इसके सपोर्ट लेवल्स की।
तो यहाँ पर देखेंगे आप अभी यहाँ पर जो इसका पहला सपोर्ट लेवल था, अगर मैं आपको वीकली टाइम फ्रेम में बताऊं तो ये ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी नाइन रुपीज़ के अराउंड था इसका सपोर्ट लेवल, जो कि पहला था। मतलब यहाँ पर जब इसमें जब इसके रिज़ल्ट अनाउंस नहीं हुए थे तब की बात है, ये ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी नाइन इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था। बट आज रिज़ल्ट मतलब जैसे कल रिज़ल्ट आए तो आज इस शेयर में भारी गिरावट देखने को मिली है। और वीकली टाइम फ्रेम में मैं ये बता रही हूँ, मतलब आज फ्राइडे है, तो अब जो इसका सपोर्ट लेवल निकल कर आ रहा है ये है इलेवन हंड्रेड ट्वेंटी फोर रुपीज़ के अराउंड। तो आप लोग अभी वेट कीजिए इस स्टॉक में, आज तो वैसे भी लोअर सर्किट में लॉक है, सेल तो मुश्किल ही होगा, ठीक है। बट इलेवन हंड्रेड ट्वेंटी फोर के अराउंड इसका पहला support level and second support level यहाँ पर one thousand seventy five seventy six के अराउंड रहने वाला है। सो I hope आपको ये समझ आया होगा। आप लोग अभी इस शेयर को होल्ड ही रखिए, एवरेज उवरेज मत कीजिए। काफ़ी इसमें गिरावट देखने को मिल रही है, देखेंगे आप जनवरी से इस शेयर में कहाँ मतलब ये सिक्सटीन सेवनटीन हंड्रेड के अराउंड था और अभी प्राइस जो चल रहा है वो इलेवन हंड्रेड फिफ्टी टू के अराउंड चल रहा है। तो वेट कीजिए इस स्टॉक में और फ्रेश एंट्री आप लोग अपनी ओन रिस्क में लीजिएगा। ये video only for education purpose से है और यहाँ पर मतलब इसके रिज़ल्ट अच्छे अनाउंस नहीं हुए, जिस कारण इस शेयर में आज गिरावट देखने को मिली है। सो आप लोग चाहें तो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से होल्ड करने का सोच सकते हैं। फंडामेंटल्स में जैसे इंप्रूवमेंट होगा, जैसे रिजल्ट अच्छे आए तो तब इस शेयर में भी अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल सकती है। So thanks for watching this video.